Hello friend, welcome to Computer Learning channel on YouTube. आज के वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime AccountingSoftware में आप gst ledger को किस तरह से आप तैयार कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड, इस वीडियो का एंड तक आप पूरा देखें ताकि आप सही तरीके से gst के लेजर बनाना सीख सकें और gst बिल आप आसानी से Tally Prime के अंदर बना सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो डियर फ्रेंड, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको Tally Prime AccountingSoftware को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जिस कंपनी के अंदर आप gst के लेजर बनाना चाहते हैं उस कंपनी को आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है dear friend, gateway of Tally की स्क्रीन में रहते हुए आपको मास्टर में सबसे फर्स्ट ऑप्शन क्रिएट ही दिखाई देता है, तो उस पर आपको इंटर प्रेस करना है। उसके बाद अकाउंटिंग मास्टर में आपको लेजर को सिलेक्ट करके इंटर प्रेस करना है। अब यहाँ पर आपको जिस लेजर को बनाना है उसका नाम यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो सबसे पहले हम gst का लेजर बना लेते हैं, central goods and service tax. तो इसे शॉर्ट में CGST के नाम से भी जानते हैं, तो हम CGST यहाँ पर टाइप कर देते हैं। एलाइस में हम यहाँ पर इसका फुल फॉर्म डाल देते हैं। तो इसका फुल फॉर्म होता है central goods and service tax. तो यहाँ पर हम इसका फुल नेम डाल देते हैं, ठीक है। अंडर में आपको यहाँ पर ड्यूटी एंड टैक्स सेलेक्ट करना है, तो आप अपने कीबोर्ड से डी ओ यू भी टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिकली राइट साइड में आपको लिस्ट ऑफ ग्रुप में ड्यूटी एंड टैक्स सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद टाइप ऑफ ड्यूटी में आपको यहाँ पर gst सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद टैक्स टाइप में आपको यहाँ पर CGST सिलेक्ट करना है और परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन में यहाँ पर आपको कुछ भी परसेंटेज नहीं डालना है। परसेंटेज हम इसलिए नहीं डाल रहे हैं डियर फ्रेंड क्योंकि हम जब प्रोडक्ट बनाते हैं स्टॉक आइटम उसी समय वहाँ पर हम जो है gst रेट अप्लाई करते हैं, इसलिए यहाँ पर आपको यहाँ कोई भी रेट अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद आपको एंटर देना है और राउंडिंग मेथड आपको नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट करना है। प्रोवाइड बैंक डिटेल में भी आपको कुछ भी इंटर नहीं करना है और इंटर देते हुए आपको लेज़र को एक्सेप्ट करा लेना है, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट लेज़र बना लेते हैं जो है state goods and service tax. इसे शॉर्ट में हम SGST के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म आप एल में डाल देंगे, state goods and service tax. उसके बाद अंडर इसे भी आपको ड्यूटी एंड टैक्स ही रखना है। उसके बाद टाइप ऑफ ड्यूटी में आपको gst सिलेक्ट करना है और ठीक है, यहाँ पर टैक्स टाइप में आपको सी जी SGST सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन में यहाँ पर आपको कुछ भी इंक्लूड नहीं करना है और इंटर देना है और राउंडिंग मेथड नॉट एप्लीकेबल आपको सिलेक्ट करना है। प्रोवाइड बैंक डिटेल में आपको कुछ भी इंटर नहीं करना है और इंटर देते हुए इस लेज़र को भी एक्सेप्ट करा देना है, ठीक है। उसके बाद हम एक नेक्स्ट लेज़र बना रहे हैं जो कि integrated goods and service tax होता है, ठीक है। डियर फ्रेंड, ये जो लेज़र होता है ये तब यूज़ किया जाता है जब आप अपना प्रोडक्ट इंटर स्टेट सेल करते हैं, यानी कि जब आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कोई गुड्स सेल करते हैं उस तब उसी समय इस लेज़र का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो वो भी हम तैयार कर लेते हैं, ठीक है। इससे शॉर्ट में IGST के नाम से जाना जाता है। तो आपको IGST टाइप करना है और फुल फॉर्म में आप integrated goods and service tax यहाँ पर टाइप कर देंगे।
तो यहाँ पर हमने इसका फुल फॉर्म टाइप कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर अंडर आपको ड्यूटी एंड टैक्स ही सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको GST ही सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको IGST सेलेक्ट कर लेना है टैक्स टाइप में और परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन यहाँ पर भी आपको कुछ भी अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। राउंडिंग मेथड नॉट एप्लीकेबल ही रखेंगे हम। प्रोवाइड बैंक डिटेल आपको नो ही रखना है और इस लेज़र को भी आपको एक्सेप्ट करा लेना है, ठीक है। अब एक और लेज़र हम बना रहे हैं जिसका नाम CESS है, ठीक है। तो डियर फ्रेंड, कई बार क्या होता है गवर्नमेंट टैक्स के साथ में कुछ एडिशनल टैक्स भी अप्लाई कर देती है, जैसे कि स्वच्छता कर के नाम से या एजुकेशनल कर के नाम से। तो इस टाइप के कर को जो हम CESS के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसका नेम CESS टाइप कर देंगे, ठीक है। एलाइस हम यहाँ पर इसका कुछ भी नहीं इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। और अंडर आपको यहाँ पर ड्यूटी एंड टैक्स ही सिलेक्ट करना है और टाइप ऑफ ड्यूटी में आपको GST ही सिलेक्ट करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका टैक्स टाइप CESS आपको अवेलेबल दिखाई दे रहा है, CESS आप सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर आपको पूछेगा वैल्यूशन टाइप के अंदर, तो आपको क्या करना है, आपको बेस ऑन वैल्यू सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको percentage of calculation dear friend डालना होगा, ठीक है, क्योंकि हम ये जो CESS है अलग से अप्लाई करते हैं। तो डियर फ्रेंड, जो भी गवर्नमेंट अप्लाई करती है टू परसेंट वन परसेंट, तो आपको उस हिसाब से यहाँ पर परसेंटेज डालना है। तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर टू परसेंट डाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद राउंडिंग मेथड हमें नॉट एप्लीकेबल रखना है, प्रोवाइड बैंक डिटेल हम नो ही रखेंगे और इस लेजर को भी हम इंटर देते हुए एक्सेप्ट करा देंगे, ठीक है। तो डियर फ्रेंड, इस तरह से आप GST के जो इंपॉर्टेंट लेजर होते हैं जैसे CGST, SGST, IGST और CESS, आप बड़ी आसानी से Tally Prime के अंदर तैयार कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड, आज की बनाई हुई वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके थ्रू भी वो GST के इंपॉर्टेंट लेजर बनाना सीख सकें। और डियर फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे Computer Learning Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली और भी एडवांस वीडियोस आप एडवांस ऑप्शन और फीचर सीख सकें। Thank you for watching Computer Learning Channel on YouTube.